जबलपुर नाकपुर भाजपा अलपसंख्यक मूर्चा की महामंत्री सनाख खान के हत्यारे उसके पती अमित साहू को नाकपुर पुलिस गिरफतार करके अपने साथ ले गई है नाकपुर पुलिस ने बताया कि सनाख खान अपने घर से एक तारिक की रात को अमित साहू के घर जबलपुर के लिए निकली थी दो तारिक के सुबा जबलपुर पहुँचकर उसने अपने परियारवालों को जानकारी दी थी इसके बाद वो अमित साहू के बिलहरी वाले घर पहुंच गई, घर पहुंचने के बाद उसका आरोपी पती अमित साहू के साथ विवाद हुआ था, जिसमें अमित साहू ने बांस के डंडे से सना के सर पर वार किये, सर पर ज्यादा चोट लगने के बाद वो जमीन पर गिर और अमित साहू घर को लौक करके चला गया दूसरे दिन वो आया और सना की लाश को कार में रखकर हिरन नदी के पुल से लाश को फेक दिया घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी अमित साहू फरार हो गया था नाकपर पुलिस आरोपी की तलाश में पिछले एक सब्ता से जबलपुर सर्च कर रही थी इस घटना में पुलिस ने आरोपी के नौकर को भी गिरफतार किया था नाकपर पुलिस ने आरोपी अमित साहू को गिरफतार करने के बाद घटना इस तल और जहां से उसने मृतिका खान की लाश को फेका था उस इस तान का निरिक्शन किया इ करने के लढ़ोंज झाता क्यान कर होुज कोुछ तो बी पर घाका में छब दाना के पे सब्सक्राइब को यह तो भी तो सब्सक्राइब विए तो नढूल्यम साप्तो नमट स्टाइब सब्सक्णाइब पड़ी प्यारा था और जो इसके घर में गई थी अमिशाओ के उसका भी स्विच आप आ रहा था मोबाइल और आशंका के वज़े से अमने फिर गुना दाखिल किया गुना दाकिल करने के बाद आगे कि अमने तरकिकात की आरोपी को इरासत में अटक के आरोपी को यह अमिश अमिशाओ का कहना है कि सुबह मेरे घर पर आई थी जबलपूर और हम दोनों की जगड़ा हुआ जगड़ा होने के बाद आता पई हुए मारपेट में उसने जो लकड़ी का बास का बल्ला रहता है उससे उसने सर पर उसके दो-तिन बार मारा और जगपे गिर गई पर गणिवाख उपके उसके बोड़ी को फेक दिया एक मानकापुर के जो उसका बहुत है अच्छा हमारे ऐह त्सक्राइघач से मियरा त् Kelvin में यह दू़त कर और उस जो CDR का लगात्तार आनलिसिस करता रहा और लोकेशन हमको बेशता रहा हमारे आपके PC अनुप में उनके सब सायोग से हमने आरूपी का लोकेशन लेके आरूपी को इरासत में दिया गिरत्तार के आए